ये वीडियो उनके लिए बहुत जादा important है जो लोग अपनी डोमेन में freshers हैं basically वो हो सकता medical में, हो सकता engineering में, हो सकता banks में, हो सकता BBMV किया, हो सकता law में, वो doesn't matter क्योंकि मैं engineer हूँ 11 साल से तो मैं जो example लेकर आपको समझाऊंगा वो engineering के होंगे but it is applicable to everyone, it doesn't matter और मेरा नया नया चैनल है तो बहुत जादा मैं वीडियो editing editing मुझे नहीं आती है तो mostly मेरे शब्द यहाँ पर पैदा होते हैं और यहाँ से निकल जाते हैं बिना परवरिश के, तो थोड़ा से ध्यान देना, raw हो सकता है थोड़ा सा वीडियो सबसे पहली चीज, जितनी भी average चीजें, जितनी भी repetitive चीजें, वो आने वाले चार से पांस साल में उनको यही खा जाएगा, खातम कर देगा जड़ से तो आपके लिए red signal है, red flag है अगर आप किसी project में हो और आप कुछ ऐसा काम करते हो, जो की repetitive है, जिसको replace किया जा सकता है, और जो की average है काफी, so be careful, आने वाले टाइम में उसको AI खा जाएगा, इतने software's available है AI के, इतने tools available है, इतने plugins available है, और मैं किवल engineering की बात नहीं कर रहा हू हर field में AI के tools available है, वो सकता हो medical हो, वो सकता हो accounts हो, वो सकता हो content creation हो, even AI के lawyers तक prepare के जा रहा है, जो की cases लड़ेंगे, so be careful, अब बात आती है कि भाईया, आप हम करेंगे, हमारा एक साल का experience हो गया, दो साल का हो गया, या फिर हमारा placement हो है, और हम तो fresher है, हम क्या ही करेंगे, हम क बहुँ जादा क्रांती लानी भी नहीं है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें specialization की तरफ बढ़ना है, हमें expertization की तरफ बढ़ना है, हमें थोड़ा सा जिद्धी होना है, हमें थोड़ा सा धीट होना है, हम प्रोजेक का काम करेंगे, ठीक, अच्छी बाद, लेकिन हम कुछ ऐसा काम भी आदे गंटे 45 मिन्ट एक गंटे हम कुछ अपनी डोमेन से रिलेटेड भी काम करेंगा भाई कुस्तों हमें पसंद होगा ना किसी बेसेस पर हमारा सेलेक्शन हुआ होगा हमें कोडिंग पसंद होगी या फिर टेस्टिंग या फिर क्लाउड या फिर डेवॉप्स या कुछ तो पसंद होगा मैं तो हमें डेसाइड करना है कि हमें कौन्थी डोमेन सेलेक्ट करनी है और हम ऐसी डोमेन सेलेक्ट करेंगे जिसका vision क्लियर हो और जिसका future में बूम हो जिसका अभी बूम हो कुछ ऐसा मास्टर भी बन गए तो यह डिजन्न कहीं वैल्यू नहीं रह ज़्यादा से ज़्यादा एक साल लगता है, दो साल लगता है, लोग आपको पहचानने लगेंगे, लोगों को पता चलने लगे हैं कि भाईया इनको आता है कुछ, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, जब ऐसा होगा तो आपकी value बढ़ेगी, आप जब चाहोगे तो नहीं करना है, तो हमारा क्या solution है, expertise की तरफ बढ़ेंगे, specialization की तरफ बढ़ेंगे, दूसरी चीज, जब हम किसी project में जाते हैं, हमारा placement होता है, तो हमारी जवानी के भरपूर peak होती है, तो हम बहुत जल्दी किसी से महबत कर लेते हैं, किसी से नफरत कर लेते हैं, तो हम ज मेरी application को कैसे देखा, तुमने मेरी application के locks कैसे देख लिए, तुमने मेरे email का reply कैसे कर दिया, भरी जवानी में ऐसी लडाईयां हो रही है, तो be careful, ऐसा अगर कोई कर रहा है, तो उसकी गाड़ी कहीं और जा रही, जाने दो, तो मारी गाड़ी ऐसी जगा नहीं जानी चाहिए हो सकता तुमारी गाड़ी slow start ले, बट destination आपकी गाड़ी का बहुत बहतर हो, उसकी तो ठुकेगी ही ठुकेगी कहीं न कहीं जागे, उसको जब realize होगा तो बहुत लेट हो चुका होगा, तो ध्यान देना है, इन सब चूतियापों में नहीं बढ़ना है, कि application को दिल से लगा यह सब वैलन्टाइन के साथ चेंज होते रहें, एक आएगा, दूसरा जाएगा, दूसरा जाएगा, तीसरा आएगा, आपका एकी सच्चा प्यार है, वो है आपकी technology, आपकी नौकरी जाएगी, आपको technology दिलवाएगी, ठीक है, आपको ब्रेक अप होगा, आपको technology खिलाए कर रही हैं तो हमें सबसे ध्यान देना है टेक्नोलोजी पर ना कि इन बकैतियों वे तो बी गेरफुल तीसरी तीसरी चीजी बहुत इंपोर्टेंट है जितने दोस्त मिलने थे स्कूल में कॉलेज में नौकरी में एक दो साल तीन साल तक अब दोस्त वैसे नहीं मिलेंगे जै नए लोगों से एक्सपीरियंस लोगों से बक्चोदी नहीं कर दी है कि सर ने मुस्कुरा के बोल दिया मैटम ने मुस्कुरा के बोल दिया पिघल गया बिलकुल भाया सर की गान फटी हुई है उन्होंने गाड़ी ले रखी है उनके बीवी हैं बच्चे हैं उनके चैरो त ज़्यादा सब्जेक्टिविटी के बिस्सेस पे काम करते हैं हम बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं इमोशनल होते हैं तो हम किसी ने मुस्कुरा आगे बाद की हमने सब को जोगल या सारे सेक्रेट्स बता दिये नहीं ऐसा नहीं करना है जो एक्सपीरियंस बंदा है 10 साल 12 सब्सक्राइब करता हैं वह अपने परिवार के लिए जरूरी लेकिन आप अभी भावुक हो तो भी प्रोफेशनल अगर कोई सीनियर मिलता है उसके सामने फैल नहीं लोग करते हैं और यह नहीं करना किसी भी कीमत पर नहीं करना और ऐसे लोगों से भी बहुत बचके रहना जो लोग कैसी भी situation हो हमेशाद मुस्कुराते ही रहते हैं हमेशाद दाथ दिखाते ही रहते हैं और experienced हैं ऐसे लोग हमें लगता है कि बहुत बड़ी चीज मिल गई हमको अरे यह तो बिल्कुल इंसान के रूप में भगवानी मिल गए परदे के पीछे पेल देते हैं ऐसे लो इस पे इंडियन parents, इंडियन employees और इंडियन freshers बहुत कम लोग ध्यान देते हैं बहुत कम का मतलब शायद 1% ध्यान देता होगा 99% नहीं देता है सपोज आप coder है तो क्या करता है इंसान वीडियो भी coding के देग रहा है, certifications भी coding के कर रहा है, किताबे भी coding के पढ़ रहा है, खा रहा है coding, पी रहा है coding, बातचीत कर रहा है coding, यह globally इसको चुतियाब समझा जाता है, हो सकता है इंडिया में इसकी बहुत value, लेकिन आपकी एक वो समझ जाएगा कि भाया तुम्हें जिन्दगी जीने का कोई मतलब पता नहीं, तुम अंदकार में ही जिन्दगी जी रहा है, क्योंकि बाहर work और life को बहुत जादा value देता है, जब तक काम करते हैं, मन लागा करते हैं, एक बार 4-5 बज गया, फिर अगर आप उनको call कर द तो यह नहीं करना है, वीडियोज हमें स्पोर्ट्स के भी देखने है, हमें politics के बारे में पता होना चाहिए, और 50 चीज़ें, जो skill related है, उनके बारे में पता होना चाहिए, तो हमें सारी चीज़ें वही नहीं करना है, जिससे हमारा पैसा आता है, या फिर हमारी technology से related है, ठी की तरह नहीं चलना है, dots create करो अपनी जिंदगी में कि बहतर dots कौन से हो सकते हैं, वो सकता है, उसका कोई beat लेना देना ना हो आपकी domain से, it doesn't matter, अपने घर के आसपास देखो कि कोई event हो रहा है, cycling event हो रहा है, कोई swimming event हो रहा है, कोई skill improvement related कोई भी event हो उसको join करो, उसको complete करो, व वो जब connect होगा तो एक बहतर picture बनेगी आपकी जिंदगी में, तो ऐसी कई चीज़े हमें जिंदगी में करनी है, जो जिससे हम alive feel करें, जो purpose हो हमारी जिंदगी करें, जो हमें उठने पर मजबूर करें, हमें उठने का मन करें, हो सकता हमका direct पैसे से लेना देना ना हो, but those dots are very very important, when it comes to global, इंडिया में वो सब चल जाता है, बट बाहर नहीं चलता है वो सब चीज़े, बाहर आप के वल एक ही बात करें जारो, करें जारो, तो आप को consider नहीं करते हैं, knowledgeable person, इसका बहुत अच्छे example दे रहा हूँ है, मैं एक DevOps इंजीनियर हूँ, तो मैं Kubernetes specialist का इंटर्व्यू दे रहा था, तो एक manager था और एक बंदा साथ टेकनिकल questions पूछ रहा था, तो वो कई सारे questions पूछ रहा था, कई सारे मैं बता पा रहा था, कई questions नहीं बता पा रहा था, तो ये normally होता इंटर्व्यू में, फिर manager कहता ही, अच्छा ये बताओ कि और क्या चल ल इनकी world की toughest race होती है, तो फिर manager ने का अच्छा, तो manager जो था, वो था ultra runner, इसका मतलब होता है कि जो 50 km से ज्यादा की distance की running करता है, उसे ultra runner बोलता है, 50 हो गई, 70 हो गई, 100 हो गई, 100 हो गई, 100 हो गई, कुछ भी हो सकती, तो जब पता चला कि मैंने iron man किया और मुझे पता जला क कि वो ultra runner है, तो कुछी seconds में mindset जो था, वो match हो गई, क्योंकि यह races इतनी लंबी होती है, 15 गंटे, 20 गंटे, जंगल में दोड़ा रहे हैं, पहाड़ों पे दोड़ा रहे हैं, लगाता है, कुछ सही से खाय पिये, बेना खाय पिये, तो हमें पता है कि 15 गंटे बाद कैसा feel करत होगा है, तो mindset मैच हो गया, dots मैच हो गया, तो उसके बाद कोई technical round हुआ ही नहीं, खतम हो गया वहीं पर, election हो गया वहीं पर, कहा मेरा iron man, कहा मेरा kubernetes, बट जंदगी में dots करना ठोते हैं, अगर आप कुछ बहतर चीजे करोगे, और यह होता ही होता है, तो be gear put, केवल घुसे नहीं रहना है एक ही चीज में, कि हमको यह चीज आती है, हम दिन रात इसी को पेलते चले हैं, ऐसा नहीं करना, अगर ऐसी जंदगी जी होगे, कि एक ही जीते ही चलेगा, एक ही जैसी जंदगी, तो 70-75 साल के बाद हमारी मौत नहीं होगी, हमारा abortion होगा, हमारा गरपात गरपाता है, तो फिर क्या सुचता है, हमें दुनिया मिल जाए, बाहर आ जाए एक बार, और हम बाहर आगे हैं, हम भी यही सोच रहे हैं, यह दूनिया मिल जाए, एक गाड़ी है, एक घर है, दो जाए, एक प्लॉट है, तो हमारे और बच्चम कोई फरक नहीं है जाता, हम बहुत लेट हो जाता है, जो कुछ भी होता है, तो बी कियरफुल, विजन क्लियर रखो, सर, दिमाग खुला रखो, काम के साथ साथ और भी अच्छी चीज़े करनी है जुन्दगी में, जिनके डॉट्स शायद कनेक्ट हो पहे हैं, और कनेक्ट होते ही हैं कहीं न कहीं फू इंपॉर्टेंट है, कैसे बड़े से बड़ा परपस हम अचीव कर सकते हैं, तो यह टॉपिक मेरे दिल के बहुत करीब हैं, इन पर डिस्कस करेंगे, तो थैंक्स, थैंक्स पर वोचिंग